हे दोस्तो, पीटर थील एक billionaire entrepreneur, venture capitalist और founder है पेपाल के, उन्होंने startups और business के उपर एक lecture लिया था Stanford University में, उस lecture में उन्होंने students को कुछ principles बताये थे, जिससे वो students भी उनकी तरह एक billion dollar business बना सकते हैं, और वो भी हमारे world को better और improve करके, Blake Masters नाम के एक student ने इस lecture के एक detailed notes बना ली थी, ये notes लोगों के इतनी काम की लगी कि वो college के बाहर भी फैलने लगी, तब Peter ने Blake Masters के साथ काम करके, उस notes को और improve करा, और उसकी एक book बना दी, ताकि बस Stanford, उनकी city या उनकी country के लोग ही नहीं, बलकि पूरी दुनिया के लोग इस knowledge का फाइदा उठा पाए, आज मैं उसी book के कुछ principles आपके साथ share करूँगा, so let's begin, principle number one, go from zero to one, एक ऐसे time पे जब traveling के लिए घोड़ो का इस्तमाल होता था, उस time अगर आप लोगों को और तेस घोड़े लाके देते, या बहतर घोड़ा गाड़ी बना के देने का business करते, तो एंड जाना, लेकिन अगर आप घोड़ा गाड़ी के बज़ाए, लोगों को एक नया तरीका दे देते हैं, ट्रैवनिंग का, एक कार बना के, जैसे Henry Ford ने किया, तो उस progress को कहते हैं, zero to one जाना, अगर आपको successful बनना है, तो कुछ नया करो, और zero to one जाओ, जिसे vertical progress भी बोलते हैं, कुछ ऐसा करो, जो पहले कभी नहीं हुआ हो, क्योंकि अगर आप जो चीज पहले से बनी हुई है, बस उसे ही copy कर रहे हो, अपने थोड़े बहुत changes लगा के, तो आप one से end जा रहे हो, जिसे horizontal progress भी कहते हैं, लेकिन ये करने से आपको success मिलने के chance बहुत कम हो जाते हैं, गलती से आपको थोड़ी success मिल भी जाएगी, तो भी वो बहुत बड़ी नहीं होगी, और जाधा time तक भी नहीं टीकेगी, business world में हर बड़ा event बस एक बार होता है, दुनिया का अगला Bill Gates operating system नहीं बनाएगा, अगला Mark Zuckerberg एक social network नहीं create करेगा, और अगला Larry page एक search engine नहीं बनाए अगर आप इनके product को copy कर रहे हो, तो आप इनसे सीख रहे ही नहीं हो, क्योंकि इन लोगों को huge success मिली जब वो 0 से 1 गए, पर अगर आप इन्हें exactly copy करने का try करोगे, तो आप बस 1 से end जा पाओगे, जो के best option बिल्कुल नहीं है, principle number 2, become a monopoly, avoid competition, हम ऐसी society में रहते हैं, जहाँ competition को बहुत encouragement मिलता है, हमारा education system बच्चों को बच्पन से ही compete करना सिखाता है, पहले वो marks के लिए एक दूसरे से compete करते हैं, फिर job के लिए, फिर कोई नहीं मिलता तो अपने neighbors के साथ ही compete करने लगते हैं, पड़ोसी से जदा अच् लिए हर चीज के लिए loss ही देगा, education system और दूसरी चीज़ों के लिए कभी और बात करेंगे, business में भी competition जहर जैसा होता है, पीटर बताते हैं कि competition और capitalism opposite है, एक profit generate करने से related है, जबकि दूसरा profit को खतम करने से related है, आपके business market में जितना ज़्यादा competition होगा, उतना कम आप profit कमा पाओगे, फिर चाहे आपका business कितना भी बड़ा क्यों ना हो, example, US की airline companies करोडो और अर्बो में पैसे बनाती है, पर फिर भी 2012 में वो companies एक passenger पे बस 37 cent का profit कमा पाई थी, अब इसे compare करते हैं Google से, Google ने उसी साल total 50 billion बनाया थे, जबकि airlines ने 160 billion, लेकिन Google ने उस 50 billion में से 21% का profit बन करने के चकर में, अपने ticket के दाम कम कर रही थी, लेकिन दूसरी तरफ Google अकेले ही अपना जदातर market dominate कर रहा था, बिना किसी से profit के लिए compete करे, आज की time पे अगर हम सारी US airline companies के profit को एक कर दे, फिर भी Google उनसे 3 मुना जदा profit कमाता है, Google ऐसा कर पाता है क्योंकि Google का search engine एक monopoly है, औ ठीक, इसी तरह अगर आपको भी बड़ी success चाहिए, तो आपको एक monopoly create करनी चाहिए, अपने product या service की, जिसमें आपसे better और कोई दूसरा option हो ही ना लोगों के पास, प्रिंसिपल नंबर 3, start with a niche market and then dominate, Amazon आज एक ऐसी website है, जहां आपको A to Z almost हर सामान मिल जाएगा, पर Amazon ने अपनी शुरुवात ऐसे नहीं की थी, start में Amazon ना बस एक छोटे से market पर concentrate किया, वो market था books पढ़ने वाले लोगों का, इससे पहले तक किताबे बस bookstores पर मिला करती थी, जिसकी वज़ा से बहुत सी book, बहुत search करने के बाद भी लोगों को मिलने ही पाती थी, और book publishers को काफी loss होता था, बट फिर Amazon ने एक online bookstore बना के एक zero to one progress लाया, जिससे बहुत लोगों का बहुत फाइदा हुआ, books के business में success मिलने के बाद, Amazon ने और दूसरे books related products जैसे CD, DVD, etc. बेचना स्टार्ट किया, और फिर धीरे धीरे हर market को dominate कर दिया, ऐसे ही एक और example है खुद PayPal का, Peter Thiel ने starting में ये नहीं चाहा कि दुनिया का हर इंसान online payment करना start कर दे, बल्कि उन्होंने बस एक छोटे से niche market पे focus किया, ये market था eBay के users का, जिनने हर दिन चीजों को खरीदने और बेशने के लिए checks का use करना पड़ता था, पीटर ने उन्हें एक online solution दिया PayPal के form में, जिसे वो लोग easily एक दूसरे को पैसे transfer कर पाते थे, और वो पैसे उन्हें फॉरण मिल जाते थे, ना कि checks की तरह जहां उन्हें काफी weight करना पड़ता था पैसे मिलने के लिए, eBay का छोटा सा market dominate करने के बाद, PayPal ने धीरे धीने normal लोगों को भी online payment का easy तरीका दिखाया, जिसके बाद PayPal एक billion dollar company बन गई, इसी तरह अगर आपको भी अपने business को एक बड़ा success बनाना है, तो पहले एक छोटे से niche market से start करो, छोटे से group के लोगों की कोई एक बड़ी problem solve करो, जिस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है, और जहां बहुत कम या फिर competition हो ही ना आपके लिए, पहले वहाँ एक दम अच्छी service दो, और फिर उसके बाद धीरे-धीरे expand करके related market को dominate करो, ये बात याद रखो के एक बड़े से तालाब में एक छोटी सी मचली, जिसे दूसरी बड़ी मचलिया कभी भी खा के आराम से खतम कर दे, वो बनने से better है कि पहले आप एक छोटी से तालाब की बड़ी मचली बनो, और फिर उसके बाद बड़े तालाब में जाओ, कैसे बनाना है, ये बात सिखा सकती है, नीचे दियागे description लिंक में जाके आप ये book खरीच सकते हो, अगर आप मेरे वीडियो कभी मिस नहीं करना चाहते हो, तो आप setting में जाके अपने notification अन कर दे, और फिर मेरे channel के home पे जाके उधर बने bell पे click कर दे, इससे आपको जब भी मैं एक new वीडियो अप्लोड करूँगा, उसका notification आजाएगा, लाइक करें अगर आपको ये principle काम के लगे, अपनी views कमेंट करें, शेर करें इस वीडियो को उनके साथ धिने business में इंटरस्ट हो, सब्स्राइब करें, मैं और ऐसी काम की बाते आपके साथ शेर करता रहूँगा, usually हर वी, and finally, thanks for watching,